जोहिन प्रेंस नमस्कार सोफ्रेंस भारत इस महिने के लिए दूसरा नोटाम जारी करता है मतलब नोटिस्टू एर में नोटाम जारी किया जाएगा कुछ समय कुछ दिन लिमिटेड टाइम के लिए कोई भी एरकाप्ट इस एरिया एर स्पेस में उड़ान नहीं भर पाएंगे क्यूंकि हमारे डियाद्वे के तरफ से नोटिस जारी किया गया है कि इस एरिया में हम कुछ आक्टिबिटीज करेंगे जी हाँ सोफ्रेंस भारत ने टूइटर यूजर आट रेट अब डी टेस पा दोरा ओपल अब्द कराई गई जानकारी के अनुजार 15-17 जुलाई 2021 की आवदी के लिए बंगाल की खाडी में के एक्स्पिरिमेंटाल फाइट वी केल के प्रोखेपन के लिए एर में नोटाम को दूसरा नोटिस जारी किया है ध्यान रखे इसी महिना का पहला नोटाम 8-11 जुलाई 2021 तक है कि भारत इस बार इंडिया नाम पोसेस के लिए एमार एसे मिडियोम रेंस और फैसे टु आयार मीजाइल जो गिये के एर दिफेंस इंटॉर होगाने के दौसराल की योजना बनाया जा रहा है यहां पर हमारे भारत के दरब से एर्डिफेंट सिस्टम्स का बात किया जाये तो ये के आर्वांसेड एर्डिफेंट सिस्टम्स है जो हमारे DR2 और इजरेली एरोस्पेस इंडोस्ट्री वापपोस कोलाबसन में डबलब कर रहे हैं इसका फास्ट वेरियंट 2017 से सर्विस में है पौर मीजायल का लेंध यहाँ पर 4.5 मीटर होता है साथ-साथ-2019 से इसे इंड़ान एर्फोस को सोपा गया है अगर फेंस यहाँ पर MRA SM कापबिल्डिज को पर बात करे तो ये आर्वांसेड MRA SM मीजायलों को MRA SM मध्योंदूरी पर विभिन्न प्रकार के हवाई खोत्रों के खिलाप सोशोस्त्रों बोलो को Air Defense Capabilities बायरोख्या खमता प्रतान करता है मतलब इसे स्पेशाल ड्रोन मीजायल खत्रे को इंटोर्षप्ट करने के लिए डेवलाप डिजाइनी किया गया है हमारे ड्रोन के तरफ से इजिराइल एरोस्पेस इंडोस्ट्री आई ए आई के तरफ से और बड़ी बात यह है कि यह देशी एर्डिबेन सिस्टम 5 से 80 किलिम्टर दूर से आने वाले होर एक ड्रोन मीजायल एरकाप्ट को एर में इंटोर्षप्ट कर सकता है गिरा सकता है मतलब डिश्टोर कर सकता है जो फिर मैक टू स्पीड में मतलब 2000 किलिम्टर पर घंटे की इस रफ्तार से एक प्रकार इसे मिडियोम रेंज देशी सीच्टमज हम इसे कह सकता है जीहा जो की रौजय का है या 400 किलिम्टर दूर से कोईवी अब्जेक्त को इहा पर डिश्टोर कर सकता है जिसे भी देखेगा मेटाल होतो ठोकेगा इसलिए इसे दुनिया का सबसे फारफुल अड्बाहाइद सैच्टमज माना जाता है आपका आसीज जोहीं जो भारत